उसक्ष के बारे में और निहा ककर के बारे में कि इसके उपर निया ककर का क्या कहना है पर उसे पहले अगर आपने हमारे चानल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिए बेला आइकन को दबा देची जानकर यह अच्छी लिगी तो कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करते हुए जाहिए और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हो भी जरूर जाहिए तो इसके साथ शुरू करती हूँ आज की निउज इंडियन आइडल गयारा आडिशन शुरू हो चुके है और उसके बाद यह जो शो है काफिजार चर्चा में बना हुए है कभी ना कभी यह ऐसे चर्चा में बन जाता है जहां पर वहां पर आते हैं कुछ कंटेस्टन और इमोशनल कुछ बाते करते हैं निहा ककर रोने लग ज अगर आप टोनीं ककड के बारे में जानते हैं तो निहा कंक की ने टोनीं ककर के बारे में अभी हाली में ही अपने पहेशल अकाउương अगान यह भी चप सब चीज़े बोले कि मुझे डानता तो है मुझे गुशा भी बहुत बार आता है पर मैंने कभी भी उनकी बात को टाला नहीं है क्योंकि वो कभी भी मुझे कुछ अड़वाइस देते है तो वो अड़वाइस एकदम सही रहती है क्योंकि वो मुझे अपनी बेहन ने अपनी बेटी के जैसा देखते हैं और उसी के साथ टोनी ककर ने ये बात बोले कि जो उनकी बेहन है वो सबसे जादा अच्छी है सब बेहनों में से सबसे प्यारी बेहन उनकी है और उर्सी के साथ उन्होंने ये बोला कि मैं अपनी बहन के लिए जान भी दे सकता हूँ जब ये सोशल मीडिया पे बहन भाई का प्यार देखा लोगों ने तब लोगों ने इस चीज़ को दुबाह से रिपोस्ट करना शुरू कर दिया और अभी ये काफी ज़ादा फैला हुआ सोशल मीडिया पे भाई भेहन का प्यार की कैशन में वो लोग बात कर रहे हैं सोशल मीडिया पे वो लोगों को भी बताना चाहते हैं कि वो एक दूसरे के साथ कैसी है क्या गाईज ये सिरफ एक पब्लिक स्टन्ट है क्योंकि बहुत सारी चीज़े खबरे बाहर आ रही है कि पब्लिक स्टन्ट बहुत जादा हो रहे हैं सबस्क्राइब कर लिजा अंतकी साथ क्या हैं अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीजियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पो वाचिंग भैचजे नियूज